हेलो दोस्तों नमस्कार, मैं सुबोध कुमार स्वागत करता हूं आपके अपने इस YouTube channel maths Gyan में। तो जैसा कि आप लोगों को अभी पता है कि अभी आप लोगों को 3D का क्वेश्चन हम लोग देख रहे हैं और वो भी क्वेश्चन आपको हम लोग सब्जेक्टिव के लिए देख रहे हैं। और सब्जेक्टिव कहने का मतलब दो नंबर में भी आ सकता है, पाँच नंबर में भी आ सकता है, तो दो और पाँच दोनों के लिए भी हम सब्जेक्टिव क्वेश्चन देख रहे हैं, ठीक है। तो 3D मतलब का जो क्वेश्चन है हम आपको 15 से 20 क्वेश्चन टारगेट लेके आपको चले हैं। तो आपको 15 से 20 क्वेश्चन अगर आप बना लीजिएगा तो आपको उम्मीद रखिए कि आपको एक भी क्वेश्चन ना तो दो नंबर दो नंबर का छूटेगा और नहीं पाँच नंबर वाला छूटेगा, ठीक है। तो चलिए आइए आज का देखिए पहला नंबर क्वेश्चन आज हम आप लोगों को ग्यारह नंबर क्वेश्चन बता रहे हैं। देखिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, find the angle between the following pair of line. मतलब जो दो गो लाइन दिया हुआ है इतना एंड इतना, इस दोनों लाइन के बीच का हमको इक्वेशन निकाल सॉरी एंगल निकालना है। क्या निकालना है, एंगल। जो दोनों लाइन है उस दोनों लाइन के बीच का हमको क्या निकालना है, एंगल निकालना है ना। और इस टाइप से क्वेश्चन बहुत आता है। एंगल निकालने वाला क्वेश्चन पिछले बार भी पूछा हुआ था, प्लेन और लाइन के बीच का एंगल। तो आप समझ जाइए, पहले समझ रहिएगा ना तो आपका एक भी क्वेश्चन छूटेगा ही नहीं। हम आपको बार बार बोलते हैं ना कि आप अगर जे मान लेते सिर्फ क्वेश्चन देखने से काम नहीं चलेगा, आप इसको कॉन्सेप्ट से आप अपने से खुद से बना लीजिएगा। जब जब आप अपने से बना लीजिएगा क्वेश्चन तब आपका एग्जाम का एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा, ठीक है। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह। और ग्यारह नंबर क्वेश्चन का था find the angle between the pairs of line. तो सबसे पहले हम लोग लिखेंगे भाई गिवन इक्वेशन। तो देखिए आज का तीन का बाद आज का चौथा नंबर क्वेश्चन हुआ। कल पिछला लेक्चर में हम आपको तीन नंबर तक क्वेश्चन बताए थे और आज आप लोग का क्वेश्चन नंबर क्या होगा, चौथा। तो देखिए हम लोग लिखेंगे पहले गिवन इक्वेशन, क्या लिखेंगे, given equation of lines. Lines का दिया गया समीकरण क्या है, तो लाइंस का दिया गया समीकरण है आपको x minus two by two equal to y minus one by five equal to में क्या दिया हुआ है, z प्लस थ्री बट्टा माइनस फाइव। कितना दिया हुआ है, minus three, sorry minus three दिया हुआ है। कितना दिया हुआ है, माइनस थ्री, समझ रहे हैं ना, माइनस थ्री। हम एक इक्वेशन क्या मानेंगे फर्स्ट, और दूसरा इक्वेशन जो दे दिया हुआ दिया हुआ है एक्स प्लस टू, अब आई में कथी माइनस वन इक्वल टू में वाई माइनस फोर बाई कथी एट, आई इक्वल टू में कितना जेड माइनस में कथी फाइव आ बट्टा में कथी फोर, समझ रहे हैं ना, z minus five by four. इसको इक्वेशन हम लोग क्या मानेंगे सेकेंड, ठीक है, क्या मानेंगे सेकेंड मानेंगे। अब अब हम आप लोगों को समझा दें कि इस दोनों लाइन के बीच का एंगल निकालना है। तो एंगल निकालने के लिए आप लोगों को कॉस थीटा, कभी भी दो लाइन के बीच का एंगल निकालना रहेगा तो कॉस थीटा, तो cos theta equal to formula हम आपको बता देंगे। लेकिन कोई भी दो लाइन के बीच का एंगल निकालने के लिए हम लोगों का डायरेक्शन रेशियोज का ज़रूरत होता है। क्या रेशियोज का, डायरेक्शन रेशियोज का। तो देखिए हम सबसे पहले लिखेंगे पहला लाइन का डायरेक्शन रेशियो, तो लिखेंगे direction ratios of line first. First line का डायरेक्शन रेशियो हो जाएगा दो पाँच माइनस तीन, कितना हो जाएगा दो पाँच माइनस तीन।
और direction ratios of line second, तो direction ratios of line second, second line का डायरेक्शन रेशियो हो जाएगा माइनस वन एट कॉमा कथी four, minus one eight comma कथी फोर। अब जैसा ही दोनों लाइन के या बीच का मतलब डायरेक्शन रेशियोज हो जाएगा, समझ रहे हैं ना, तो हम लोग निकालेंगे कथी कॉस थीटा, कथी निकालेंगे कॉस थीटा। तो कॉस थीटा का फॉर्मूला होता है कथी A one into A two और प्लस कथी B one into B two और प्लस में कथी C one into C two और बट्टा में कथी हो जाएगा रूट अंडर ए वन के स्क्वायर प्लस बी वन के स्क्वायर प्लस सी वन के square into root under A two के स्क्वायर प्लस बी टू के स्क्वायर प्लस सी टू के स्क्वायर। ये फॉर्मूला भूलिएगा भी नहीं, है ना। कभी भी दो लाइन का डायरेक्शन रेशियोज दिया रहेगा उसके बीच का एंगल अगर जो निकालना रहेगा तो यही फार्मूला का हम यूज करेंगे, कॉस थीटा बराबर A one into A two plus B one into B two plus C one into C two by root under A one के स्क्वायर प्लस बी वन के स्क्वायर प्लस सी वन के square into root under A two के स्क्वायर प्लस बी टू के स्क्वायर प्लस सी टू के स्क्वायर, ठीक है। अब इसके बाद आप लोग क्या कीजिएगा, इस पर डाल दीजिए, तो डाल दीजिए तो ए वन का वैल्यू कथी दो, तो दो गुने माइनस एक प्लस बी वन का वैल्यू कथी पाँच, तो पाँच गुने कथी आठ, आ इसके बाद सी वन का वैल्यू कथी है माइनस तीन, आ इंटू में कथी हो जाएगा चार, आ बट्टा रूट अंडर तो दो के स्क्वायर प्लस में पाँच के स्क्वायर प्लस माइनस तीन के स्क्वायर, फिर रूट अंडर माइनस एक के स्क्वायर प्लस में आठ के स्क्वायर प्लस में चार के स्क्वायर, ठीक है। आगे बढ़िए तो हो जाएगा माइनस दो और प्लस में आठ पंचे चालीस और माइनस चार तीन बारह, बट्टा में कितना हो जाएगा दो दूना चार प्लस पचास पच्चीस और प्लस में नौ इंटू रूट अंडर एक प्लस चौंसठ प्लस चार चौका का थी सोलह। अब देखिए बारह दो चौदह, चौदह में से जाएगा चालीस तो बचेगा कथी छत सॉरी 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 चालीस में जाएगा चौदह तो बचेगा छब्बीस और बट्टा देखिए नौ चार तेरह पच्चीस तेरह अड़तीस तो हो जाएगा रूट अंडर कथी अड़तीस, आ इसके बाद हो जाएगा देखिए सोलह चौंसठ अस्सी एक इक्यासी के कथी नौ, अर्थात हो जाएगा कथी छब्बीस आ बट्टा नौ रूट अंडर कथी अड़तीस। ये तो हो गया कॉस थीटा का वैल्यू, किसका वैल्यू हो गया कॉस थीटा का वैल्यू हो गया ना। और इसके बाद इसीलिए लिखिएगा कथी बराबर थीटा बराबर, तो थीटा बराबर लिखिएगा कॉस इनवर्स कितना छब्बीस बट्टा नौ रूट अंडर कथी अड़तीस, यही आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो यह क्वेश्चन नंबर आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा, यह क्वेश्चन नंबर आपका कौन हो गया, क्वेश्चन नंबर चौथा हो गया, समझ रहे हैं। और इसी टाइप का एक और क्वेश्चन, जैसे देखिए यह होता है कार्टेशियन फॉर्म में, अगर जब वेक्टर फॉर्म में अगर जब आपसे पूछेगा दो लाइन के बीच का एंगल अगर जब वेक्टर फॉर्म में पूछेगा तो उसको भी आप चेक कर दीजिए। चलिए हम एक और नंबर क्वेश्चन बता देते हैं, एक, एक और क्वेश्चन इस पर हम लोगों को देखना जरूरी है, ठीक है। अब चलिए एक और क्वेश्चन क्या है जो समझिए।
देखिए तो ये था चौथा नंबर क्वेश्चन और फिर हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव के तरफ। आज का क्वेश्चन नंबर किसके तरफ चलेंगे, फाइव के तरफ। और देखिए फाइव नंबर क्वेश्चन क्या है, फाइव नंबर भी क्वेश्चन हम लोग यहीं लेके चलेंगे। देखिए दिया हुआ है कथी, फाइंड द एंगल, कथी दिया हुआ है, find the angle between the following pairs of line. तो यहाँ पे था कार्टेशियन इक्वेशन और यहाँ पे कथी है वेक्टर इक्वेशन, है ना। तो वेक्टर भी आपको बता दें और कार्टेशियन में देखिए समझिएगा, सबसे पहला चीज़ कि भाई वेक्टर के फॉर्म में भी फार्मूला होता है, लेकिन आपको वेक्टर का भी अगर जो याद न रहे, समझ रहे, जैसे आपको या तो कार्टेशियन में याद रहे या वेक्टर में, तो आप लोगों को बोले थे लाइन को या तो वेक्टर में हम लोग लाइन का कार्टेशियन इक्वेशन से वेक्टर में बदल देंगे। अब जैसे अब हम यहाँ पे चलेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव में, तो चलिए पहले लिखेंगे गिवन इक्वेशन ऑफ लाइन। अब देखिए गिवन इक्वेशन ऑफ कथी लाइंस, है ना। तो लाइंस का दिया गया समीकरण क्या है, देखिए आर वेक्टर इक्वल टू क्या है, R vector equal to two I cap minus में कथी फाइव जे कैप प्लस में कथी के कैप आ प्लस लेमडा इंटू में कथी है थ्री आई कैप आ प्लस में कथी टू जे कैप प्लस में कथी सिक्स के कैप, समझ रहे हैं ना। इसके बाद फिर दे दिया हुआ है आर वेक्टर इक्वल टू क्या दे दिया हुआ है, जो समझिए सेवन आई कैप, समझ रहे हैं ना, सेवन आई कैप माइनस में कथी सिक्स के कैप आ प्लस में कथी म्यू इंटू में आई कैप प्लस में टू जे कैप प्लस में टू के कैप। देखिए अब सबसे पहला चीज़ आप लोग को बता दें कि दो लाइन के बीच का अगर जब एंगल निकालना रहेगा तो वेक्टर फॉर्म में इसका कॉस थीटा का फॉर्मूला होता है, कॉस थीटा का फॉर्मूला कॉस थीटा बराबर B one vector dot B two vector आ बट्टा में मॉडुलस सब कथी बी वन वेक्टर है इंटू में B two vector cos theta का। अब आपको बता दें कि जो लाइन का जो इक्वेशन का फॉर्मूला होता है वो आपको पता होगा कि लाइन का इक्वेशन का फॉर्मूला होता है R vector equal to A vector plus lambda B vector. R vector equal to क्या होता है, ए वेक्टर प्लस में क्या होता है लैम्डा बी वेक्टर, है ना। तो सबसे पहला चीज़ तो यहाँ पे देख लीजिए ए वेक्टर है प्लस में बी वेक्टर है, तो जो लेमडा या म्यू या कोई भी चीज़ का जो कोफिशिएंट बनाता है उसे हम लोग कहते कहते मतलब पैरेलल वेक्टर या बोले हुए थे। इसी को अगर जो आपको कोई पूछ दे, है ना, अगर जे आर वेक्टर इक्वल टू आपको इसी को हम लोग बोले हुए थे पीपी गाड़ी या प्लस में लेमडा गुने कथी डायरेक्शन रेशियोज, अर्थात लेमडा के जो कोफिशिएंट में दिया रहेगा तो उसे हम आपको डायरेक्शन रेशियोज बोलेंगे। तो मान लेते हैं इस लाइन का भी डायरेक्शन रेशियोज बोल सकते हैं, इस लाइन का ये सॉरी इस लाइन का भी डायरेक्शन रेशियोज तो ये ना हो जाएगा, इसका डायरेक्शन रेशियो ये हो जाएगा, फिर फार्मूला पर डाल देंगे ना। तो भाई हम लोग को बी वन वेक्टर पहला लाइन का जो दिया रहेगा इसे हम लोग फर्स्ट लाइन मानेंगे, इसे क्या मानेंगे सेकेंड लाइन। अब पहला लाइन का जो है ना तो उसे कहेंगे बी वन है, यहाँ पे बोलेंगे कथी बी टू, है ना। तो लिखेंगे हेयर पाँच मिनट के बाद हेयर मतलब B one vector equal to कथी, B one vector equal to कथी हो जाएगा थ्री आई कैप आ प्लस में कथी टू जे कैप आ प्लस में कथी सिक्स के कैप, है ना। अब फिर लिखेगा कथी बी टू वेक्टर, तो B two vector equal to कथी हो गया आई कैप प्लस में टू जे कैप प्लस में कथी टू के कैप, है ना। बी वन ही हो जाएगा और बी टू ही हो जाएगा। अब देखिए जैसे आपको एंगल निकालने के लिए फार्मूला होता था, सबसे पहले आप दोनों को डॉट निकाल दीजिए, तो B one vector dot B two vector तो हो जाएगा थ्री आई कैप प्लस में टू जे कैप प्लस में सिक्स के कैप और डॉट कितना आई कैप प्लस में two J cap plus two K cap. I वाला को आई के साथ डॉट करते हैं, डायरेक्ट भी कर सकते थे। तो तीन इकाई तीन आ फिर दो दूना चार आ फिर कथी छः दूना बारह, बारह चार सोलह, सोलह तीन कथी उन्नीस। इसके बाद फिर निकालिएगा modulus of B one vector, तो modulus of B one vector equal to निकालिएगा तो रूट अंडर हो जाएगा तीन के स्क्वायर प्लस दो के स्क्वायर प्लस छः के स्क्वायर, तो हो जाएगा आपको सात। देख लीजिए छः एक छत्तीस आ चार चालीस और नौ उनचास, तो आपको हो जाएगा, आपको यहाँ पे हो जाएगा उनचास से कितना सात। आप फिर निकाल दीजिएगा modulus of B two vector equal to, जैसा ही मॉडुलस ऑफ बी टू निकालिएगा तो यहाँ पर हो जाएगा रूट अंडर वन के स्क्वायर प्लस टू के स्क्वायर प्लस टू के स्क्वायर, तो आपका नौ, नौ के कथी आ जाएगा तीन आ जाएगा, ठीक है। अब लिखिएगा वी नो डैट, क्या लिखिएगा वी नो डैट, हम जानते हैं कि कथी बराबर कॉस थीटा बराबर, तो कॉस थीटा और फार्मूला क्या होता है A one into A two plus B one into B, sorry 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 cos theta का फार्मूला अभी आपको बताया है, ऊपर लिखे हुए भी है, B one vector dot B two vector और बट्टा में modulus of B one vector into में कथी बी टू वेक्टर, ठीक है। तो फार्मूला पर डाल दीजिए B one dot B two, B one dot B two का वैल्यू आपको दे दिया हुआ है कितना उन्नीस, तो उन्नीस है, एक वैल्यू दे दिया हुआ है आपको कितना सात है, एक वैल्यू कथी तीन, अर्थात हो जाएगा उन्नीस बटा कथी इक्कीस, कथी बराबर कॉस थीटा बराबर, कॉस से थीटा बराबर आएगा, इसीलिए लिखिएगा कथी बराबर, इसीलिए लिखिएगा कथी बराबर मतलब थीटा बराबर, कथी बराबर थीटा बराबर। तो देखिए थीटा बराबर क्या लिखिएगा, थीटा बराबर लिख दीजिएगा कथी कॉस इनवर्स आ इक्कीस, सॉरी उन्नीस न था, सॉरी सॉरी उन्नीस, उन्नीस आ बट्टा में कथी हो जाएगा इक्कीस, ये आपका क्या हो जाएगा आंसर, ठीक है। अब इसका अगर जब दूसरा तरीका से अगर जब बनाना चाहते तो दूसरा भी तरीका से एकदम आपको सिंपल वे में बन जाता है। जैसे हम क्या बोले हैं, कोई भी लाइन का जो इक्वेशन दिया रहता है उससे यहाँ से आप डायरेक्शन रेशियोज बोल सकते हैं, यहाँ से क्या बोल सकते हैं डायरेक्शन रेशियोज, ये डायरेक्शन रेशियोज दिया रहता है ना, तो आप बोल सकते थे कि भाई direction ratios of line first, line first का डायरेक्शन रेशियो कितना हो गया तीन दो छः, और डायरेक्शन रेशियो जब का थी सेकेंड लाइन है ना, लाइन सेकेंड, तो इसका हो जाएगा कितना हो जाएगा देखिए एक दो दो। अब भाई अभी बताया ये A one B one C one, ये A two B two C two, आ कॉस थीटा का फार्मूला आपको इससे पिछला क्वेश्चन बताया था A one into A two plus B one into B two आ plus C one into C two, है ना। भाई रूट अंडर ए वन के स्क्वायर प्लस बी वन के स्क्वायर प्लस सी वन के स्क्वायर आ into root under A two के स्क्वायर प्लस बी टू के स्क्वायर प्लस कथी सी टू के स्क्वायर, ठीक है।
अब, अब थोड़ा सा और हम लोग जो आगे चलेंगे, अब इसको आप एक और तरीका से बना सकते हैं। देखिए जैसे यह लाइन का जो इक्वेशन था, इस लाइन के इक्वेशन को यहाँ पे जो इक्वेशन आप लोग को दिख रहा है, इस लाइन के यह वेक्टर इक्वेशन है, इस वेक्टर इक्वेशन को कार्टेशियन इक्वेशन में भी चेंज कर सकते हैं। तो कार्टेशियन इक्वेशन में आपको चेंज करने का कई सारा तरीका आप लोग को पता है। देखिए वेक्टर को अगर जो कार्टेशियन में आप बदलना चाहते हैं, समझते हैं ना, तो देखिए सिंपल सा एक एकदम आसान तरीका होता है कि ये जो है ना जोड़ वाला इसको घटाव में ले आते हैं, और ये जो गुना वाला है इसको भाग में ले आते हैं। ये जोड़ वाला है इसको घटाव में, ये गुना वाला भाग में, है ना। तो हो जाएगा आपको कितना, x minus two, x minus two कितना हो जाएगा, एक्स माइनस टू, आ इधर से बट्टा में आ जाएगा थ्री, आ फिर हो जाएगा बराबर में कितना वाई, आई माइनस पाँच है तो माइनस माइनस प्लस पाँच, आ इधर से बट्टा में आ जाएगा दो, समझ रहे हैं ना। अब फिर आपको यहाँ पे देखिए जेड आ माइनस में कितना हो जाएगा वन, आ इधर से आ जाएगा बट्टा में भागा में कथी छः, तो ये छः हो जाएगा, ये पहला लाइन। फिर दूसरा लाइन लिखिएगा तो यहाँ से लिख दीजिएगा एक्स माइनस सेवन आ बट्टा में कथी हो जाएगा वन, फिर हो जाएगा वाई प्लस में कथी सिक्स आ बट्टा में कथी हो जाएगा टू, आ फिर हो जाएगा जेड, ओ सॉरी सॉरी ये के वाला है, के वाला होगा घटेगा तो जेड के साथ, तो आई के मतलब आई में जीरो घटेगा, तो वाई माइनस जीरो बट्टा टू, आ फिर हो जाएगा जेड प्लस सिक्स आ बट्टा में कथी टू। तो यह आप लोगों को कौन इक्वेशन हो गया, कार्टेशियन इक्वेशन है। इसके आधार पर फिर पिछला क्वेश्चन बना देते हैं, समझ रहे हैं ना। तो अब आप लोगों को थोड़ा सा अगर जो नहीं समझ में आया तो हम एक और एग्जांपल लेके आपको समझा देते हैं। और क्या है कि ये समझना बहुत ज़रूरी है कि कोई भी इक्वेशन को, कोई भी क्वेश्चन को, जैसे कोई भी लाइन का जो इक्वेशन होता है उसको वेक्टर को कार्टेशियन में और कार्टेशियन को वेक्टर में कैसे बदलते हैं, ये समझना बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। तो देखते हैं हम लोग, देखिए तो क्या बोले हैं कि आज हम अभी आपको जो सिखाने वाले हैं वह कोई भी इक्वेशन को वेक्टर से कार्टेशियन में कैसे बदला जाएगा और कार्टेशियन से वेक्टर में कैसे बदलते हैं, जो आपको समझाते हैं। देखिए जैसे मान लेते हैं कि आर वेक्टर इक्वल टू आपको दिया रहेगा आई कैप प्लस में टू जे कैप प्लस में के कैप प्लस में लेमडा और two I cap plus three J cap plus में के कैप, समझ रहे हैं ना। तो अगर जो यह इक्वेशन आपको अगर जो दिया रहेगा तो यह कौन इक्वेशन हो गया, आपको वेक्टर इक्वेशन हो गया। इस वेक्टर को कार्टेशियन में बदलने के लिए सबसे पहला काम क्या करेंगे, इस जोड़ वाला को ले आएंगे घटाव में और गुना वाला को भाग में। जोड़ वाला को कथी में लाएंगे, घटाव में, और गुना वाला को कथी में लाएंगे, भाग में। तो हो जाएगा देखिए एक्स, आ यहाँ पे तो आई है, आई के कोफिशिएंट में कितना होगा वन, आ बट्टा में इधर से आ जाएगा तो टू, आ फिर वाई माइनस में टू, आ बट्टा में कथी थ्री, और फिर जेड माइनस वन, आ बट्टा में कथी वन, ठीक है।
अब जैसे मान लेते हैं अगर जो कार्टेशियन इक्वेशन दिया रहता, जैसे मान लेते हैं आपके पास दिया रहेगा एक्स माइनस टू और बाई में थ्री बराबर में y minus three by four और बराबर जेड माइनस सेवन बट्टा माइनस का थ्री थ्री। तो सबसे पहला हम लोग काम क्या करते हैं, जो ऊपर वाला जो रहता है ना उससे हम लोग लिख लेते हैं जोड़ के रूप में। तो आर वेक्टर इक्वल टू लिखेंगे टू आई कैप प्लस में थ्री जे कैप और प्लस में सेवन के कैप और प्लस में लेमडा। इसके बाद हम लोग इसको लिख देंगे लेमडा के कोफिशिएंट में, तो क्या लिख दीजिएगा थ्री आई कैप प्लस में फोर जे कैप और माइनस में कथी थ्री के कैप, समझ रहे हैं ना। तो वेक्टर को आप कार्टेशियन में लिख सकते हैं, कार्टेशियन को कथी में लिख सकते हैं, वेक्टर में लिख सकते हैं, ठीक है। एक दो और एग्जाम्पल हम लोग लेते हैं, जैसे एग्जाम्पल नंबर रहेगा R vector equal to two I cap plus में फोर के कैप आ प्लस में लेमडा इंटू में थ्री आई कैप माइनस में टू जे कैप प्लस में फोर के कैप, है ना। तो देखिए सबसे पहला एक्स, आ देखिए ये आई वाला है तो ये एक्स के साथ घटेगा ना तो हो जाएगा एक्स माइनस टू, आ आई वाला को बट्टा में ले आइए तो थ्री, आ बराबर देखिए वाई, आ देखिए में तो जे वाला है ही नहीं है, डायरेक्ट के वाला है, तो जे वाला में कितना होगा जीरो, तो जीरो आ बट्टा में इधर से ले आइए तो माइनस में कभी हो जाएगा टू, आ फिर हो जाएगा जेड माइनस में कभी हो जाएगा फोर, आ बट्टा में कभी हो जाएगा फोर, समझ रहे हैं ना। अब चलिए अगला एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे एग्जाम्पल रहेगा एक्स माइनस सेवन आ बट्टा में टू बराबर वाई कति रहेगा वाई बट्टा में थ्री बराबर जेड आ प्लस में सेवन बट्टा में कथी माइनस थ्री। तो सबसे पहला यह कार्टेशियन इक्वेशन है और इस कार्टेशियन इक्वेशन को हम लोग वेक्टर में चेंज करेंगे। तो सबसे पहला काम होगा कि यह जोड़ घटाव वाला, जोड़ वाला जो है उसको पहले लिख लेते हैं। तो आर वेक्टर इक्वल टू सबसे पहले इसको लिखेंगे तो हो जाएगा सेवन आई कैप। देखिए वाई में तो कुछ घटा हुआ नहीं है, क्या मतलब क्या घटा हुआ है जीरो, तो जीरो जे कैप, तो जीरो जे कैप या तो लिखिए और ना तो न भी लिखिएगा तो यो काम चलेगा, ठीक है। अब प्लस में सीधा लिख देंगे कथी सेवन के कैप प्लस में लेमडा, आ इसको इधर ले आइए तो टू आई कैप प्लस में थ्री जे कैप और माइनस थ्री के कैप, ठीक है। तो आज के वीडियो में हम लोग कौन क्वेश्चन देखे हैं, क्वेश्चन नंबर चार और क्वेश्चन नंबर क्या देखे हैं पाँच नंबर, जो एंगल से रिलेटेड था, समझ रहा है ना। तो अगला वीडियो में हम फिर आपसे आगे लेके आएंगे, तब तक आप लोग बने रहिए Maths Gyan के साथ। ओके, धन्यवाद।